आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं ecommerce advisor. दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार प्रकट कर रहा हूं कि आपके कमेंट और रिव्यू आने लगे हैं और सबसे बड़ी बात, आपके सवाल आए, आने लगे हैं मेरे पास। आपका सवाल मेरे पास आया कि मेरे पास जीएसटी का सर्टिफिकेट आ चुका है, अब जीएसटी के सर्टिफिकेट के साथ मैं रजिस्ट्रेशन कैसे करूं? तो दोस्तों, आज की वीडियो आपके सवाल के जवाब देने के लिए बनाई गई है। आज की वीडियो में हम सीखेंगे Flipkart का रजिस्ट्रेशन Step by step हम कैसे करेंगे, प्रॉपर स्टेप हम सीखेंगे। चलिए दोस्तों, हम चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे।
सबसे पहले आपको गूगल पे लिखना है Flipkart. पहले लिंक पे आपको क्लिक करना है। ये Flipkart की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इस वेबसाइट पे आपको स्क्रॉल करके सबसे नीचे जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा सेल ऑन Flipkart का, इस पर क्लिक करना है और ये Flipkart के सेलर का पैनल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखेंगे। अगर आप Flipkart पे पहले से ही सेलर हैं, ऑर्डर सेल ऑर्डर प्रोसेस करना, बिजनेस कर रहे हैं, तो यहाँ से आप लॉगिन करेंगे पहले। लेकिन अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर नंबर डालना है अपना और रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करने के बाद आपके उसी नंबर पर एक ओटीपी आया होगा, आपको वो ओटीपी यहाँ पर वेरीफाई करना है। वेरीफाई करने के बाद जिस ईमेल आईडी से आप बिजनेस करेंगे आपको ईमेल एड्रेस डालना है और आपको फुल नेम आपका इसमें सबमिट करना है। लेकिन दोस्तों, इससे पहले आपको अपनी ईमेल चेक करनी है। ये कुछ स्क्रीनशॉट मैं शेयर कर रहा हूँ आपके, ऐसी ईमेल आपके पास रिसीव होगी। इसमें प्रोसेस लिखा हुआ है कि आगे आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट कैरी करने हैं और ये सारे डिटेल डालने के बाद साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे क्लिक करने के बाद आपके पास सेट पासवर्ड का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड सेट करना है। पासवर्ड डालने के बाद कंफर्म पे क्लिक करना है, पासवर्ड ही, और सेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। इसके बाद आपका ये पिकअप पिन कोड आपसे मांग रहा है, तो जो आपके एड्रेस का पिन कोड आपको यहाँ पर वेरीफाई करना है। जैसे ही आपका वेरीफाई होगा, आपका स्टेट और पिन कोड के साथ आपका डिटेल यहाँ पर ओपन हो जाएगी। अब आपको यहाँ पर एड्रेस डालना है। आपको यहाँ पर दोस्तों पूरा एड्रेस डालना है जहाँ से आपके पैकेट को पिक होंगे और डिलीवर होंगे, रिटर्न आएगा, सारे सारे डिटेल आपको यहाँ से मिलेगी। एड्रेस डालना और कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
अब आपके पास तीन ऑप्शन यहाँ पर दिख रहे हैं। अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो पहले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप, जीएसटी नंबर डालेंगे, वेरीफाई पे क्लिक करें, कंटिन्यू करेंगे। लेकिन अगर आप बिजनेस कर रहे हैं ऐसे प्रोडक्ट पे जो एग्जेम्प्टेड है जैसे बुक्स में, तो सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। और अगर आपने जीएसटी के लिए अप्लाई कर रखा है तो आप थर्ड ऑप्शन पे क्लिक करें, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। दोस्तों अभी हमारे पास जैसे जीएसटी नंबर है, पहले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पर अपना जीएसटी नंबर यहाँ पर पुट कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर एक बात और बताना चाहूँगा मैं, जीएसटी नंबर आपको यहाँ पर देख के सोच समझ के डालना है, क्योंकि जब तक आपका जीएसटी नंबर वेरीफाई नहीं होगा तब तक आप अगले स्टेप पे नहीं जा सकते हो, कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं कर सकते हो, कोई भी प्रोसेस नहीं कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर सोच समझ के आपको जीएसटी नंबर डालना है। जीएसटी नंबर डालने के बाद जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक करेंगे, जीएसटी नंबर जिस नाम से रजिस्टर्ड है सारी डिटेल ओपन हो जाएगी। इसके बाद आपको सिग्नेचर बाद में अपलोड कर देंगे, इस पर क्लिक करें, कंटिन्यू पे ऑप्शन करना है। इसके बाद बैंक डिटेल आपसे पूछेगा, तो बैंक डिटेल भी हम बाद में अपलोड कर सकते हैं। तो मैं इसमें इसमें भी सेकंड ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ मैं। दोस्तों ये है आपके Flipkart का सेलर का डैशबोर्ड। यहीं से आपको सारा ऑपरेट करना है, बिजनेस यहीं से आप ऑपरेट करेंगे। यहाँ कुछ ऑप्शन है जैसे सिग्नेचर का, अभी हमने स्किप किया था तो यहाँ से सिग्नेचर अपलोड करेंगे। बैंक डिटेल जैसे आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, सारे डिटेल आप यहाँ से अपलोड करेंगे। कैंसिल चेक आपको डालना पड़ेगा और ईमेल आईडी जो मैंने स्क्रीनशॉट आपको शेयर किया था वो यहाँ से वेरीफाई हो जाएगा। ये आप जैसे ही आप डिटेल डालेंगे दोस्तों, आपको राइट साइड में यहाँ पर आपको दिख रहा है ट्वेंटी परसेंट का ऑप्शन। जब तक ये हंड्रेड परसेंट नहीं होगा तब तक आपका अकाउंट प्रॉपर एक्टिव नहीं है। यहाँ कुछ ऑप्शन दिख रहे हैं जो अभी तक ग्रीन टिक नहीं हो रखे। जब तक ये सारे ऑप्शन ग्रीन नहीं हो जाएंगे तब तक आपका हंड्रेड परसेंट नहीं होगा। इसके साथ मैं आपको एक ऑप्शन और दिखा रहा हूँ, यहाँ से आप अपने प्रोडक्ट में लिस्ट करेंगे, नए प्रोडक्ट को ऐड करना यहाँ से स्टार्ट करेंगे। मैं आपको डैशबोर्ड की नॉलेज आपको दे देता हूँ। जैसे इस, हम सबसे पहले है यहाँ पर है वेलकम, यानी आपका डैशबोर्ड तो आपको दिख ही रहा है। इसके बाद लिस्टिंग, नए प्रोडक्ट को ऐड करना या अपने प्रोडक्ट के बारे में चेक करना है आप यहाँ से करेंगे। सेकंड ऑप्शन है अपने प्रोडक्ट की इन्वेंट्री को चेक करना है, स्टॉक कितना है कम है, यहाँ से चेक करेंगे। अगर आपके पास कोई भी ऑर्डर रिसीव हो रहा है या प्रोडक्ट रिटर्न आया है या कोई कैंसिल हो गया, तो तीनों ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, यहाँ से आप चेक करेंगे।
आपकी पेमेंट कितनी बनी है, कितनी पेमेंट आपको मिलनी है, पेमेंट कब आई थी लास्ट टाइम, कोई प्रोडक्ट गलत आपके पास रिसीव हो चुका है तो यहाँ से एस पी एफ क्लेम का ऑप्शन भी है, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिलेगी। अपने अकाउंट को इम्प्रूव करने के लिए कुछ प्रमोशन चलाना, अकाउंट की एक्टिविटी को चेक करना, फ्रीबी देना, ये ये स्ट्रेटजी होती है, ये सारे आपको ग्रोथ टैब से मिलेगा। जीएसटी सबमिट करने के लिए रिपोर्ट है, एनुअल रिपोर्ट, मंथली रिपोर्ट, और प्रोडक्ट में ऐड चलाने के लिए यानी ऑर्डर को बढ़ाने के लिए ऐड, ऐड चलाने के लिए यहाँ पर आपका ऑप्शन है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन में अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो यहाँ पर रिक्वेस्ट कॉल बैक का ऑप्शन है, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो Flipkart की तरफ से आपको कॉल बैक आएगा। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर एक बात बताना चाहूँगा, आपको ज़रूरत नहीं है रिक्वेस्ट कॉल बैक की, आप कमेंट बॉक्स में मुझसे आप पूछ सकते हैं, मैं आपको एट अ टाइम आपको सारे सवालों का जवाब दूंगा।
अभी आपने जाना कि Flipkart में as a seller step by step हम कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, और मुझे यकीन है इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपका सेलर का अकाउंट ओपन हो जाएगा। पूरी वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।